नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूं birds care and info YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आपके Parrot के बॉडी पर से इस तरह फेदर झड़ जाते हैं तो फिर आप उसमें क्या करोगे कि Parrot के बॉडी पर वापस से न्यू फेदर आ जाए। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस टाइम मेरे बहुत सारे व्यूवर्स मुझसे पूछ रहे थे कि मेरे Parrot के बॉडी से फेदर तेज़ी से झड़ रहे हैं, तो आप इसका सॉल्यूशन बताएं। तो आज के वीडियो में हम यही जानेंगे कि अगर आपके Parrot के फेदर्स गिर रहे हैं या फिर टूट जा रहे हैं तो इसका ट्रीटमेंट घर पर कैसे करना है। तो सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि Parrot का फेदर किन किन रीजन से लॉस हो सकता है। सो फर्स्ट है Parrot feather plucking issue, जिसमें Parrot खुद के फेदर को खुजला खुजला कर गिराना चालू कर देते हैं। तो बेसिकली इसके दो रीजन हो सकते हैं, या तो Parrot को सच में खुजली हो रही है या फिर Parrot को उसके फेदर का टेस्ट लग गया है। फेदर का ये वाला पार्ट जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो, कई बार Parrot को इसका टेस्ट लग जाता है और इसलिए Parrot खुद के फेदर को नोच कर चबाते रहते हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आपको अपने Parrot को हमेशा बिजी रखना है। आप Parrot को नीम की टहनी दे दीजिए, Parrot उसमें बिजी रहेगा। Parrot को खेलने के लिए बर्ड टॉयज दे दीजिए, Parrot उसमें बिजी रहेगा। या फिर कॉर्न का ये वाला हिस्सा कॉब को फेंकना नहीं है, इससे भी आप Parrot को दे सकते हैं, Parrot इसमें बिजी रहेगा। मतलब Parrot को हमेशा बिजी रखना है, कुछ ना कुछ एक्टिविटी करवाते रहना है जिससे वो फेदर को प्लग करना बंद कर देगा। दूसरी चीज़, अगर Parrot को सच में खुजली हो रही है तो इसका क्योर आपको कैसे करना है। आप कुछ डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम नीम की पत्ती कलेक्ट कर लीजिए, फिर उसको एक से डेढ़ लीटर पानी में डालकर हार्ड बॉईल कर लेना है। फिर नीम वाटर को ठंडा करके Parrot के ऊपर स्प्रे करना है। दूसरी रेमेडी, आपके घर के गार्डन में जो एलोवेरा उगे होते हैं उसको काट कर उसका जेल निकाल लेना है। फिर जहाँ जहाँ पर Parrot का फेदर निकल रहा है वहाँ पर एलोवेरा जेल से मसाज करना है। ये दोनों रेमेडी वीक में दो बार कंटिन्यू टू मंथ्स तक करनी है। फिर आप देखेंगे धीरे धीरे Parrot का feather लॉस प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
साथ ही एलोवेरा जेल फेदर को रीग्रो करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। Reason number two, feather falling issue. इसमें Parrot का फेदर येलो होने लगता है और कुछ टाइम के बाद खुद पे खुद टूट कर गिर जाता है। इसे हम मोल्टिंग पीरियड करते हैं। मोल्टिंग पीरियड में Parrot के सारे ओल्ड फेदर झड़ जाते हैं और वहीं पर न्यू फेदर ग्रो होते हैं। इसी को मोल्टिंग पीरियड कहा जाता है। ये बिल्कुल नेचुरल प्रोसेस है जो कि हर एक बर्ड Parrot के साथ साल में एक बार होता है। इसमें आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, बस Parrot के साफ़ सफाई का ध्यान रखना है और डाइट को अच्छे से मेंटेन करना है। Reason number three, parrot feather disease. अगर Parrot को कोई फेदर डिसीज़ हुआ है तो वहाँ पर आप देखेंगे कि उसका फेदर ब्लैक या फिर फेदर में रेडनेस आने लगता है। तो बेसिकली इसका चार रीजन हो सकता है। फर्स्ट है bacterial infection, second mites, third unhealthy food and fourth unhygienic place. तो इन सब का क्योर मैं आपको एक साथ बता देता हूँ। जैसा कि मैं थोड़ी देर पहले बात कर रहा था, Parrot को नीम लीफ वाटर से बाथ देना है, तो ये चीज़ यहाँ पर भी करनी है। साथ ही एलोवेरा जेल से बॉडी पर अप्लाई करनी है। दूसरी चीज़, Parrot को हमेशा साफ जगहों पर ही रखना है। उसके केज को डेली नहीं तो एक दिन गैप करके ज़रूर वॉश कर लें। साथ ही अपने Parrot को जहाँ पर भी रख रहे वहाँ पे गंदगी नहीं करनी है, हमेशा क्लीन रखना है। इसके अलावा मैं आपको एक मेडिसिन बता रहा हूँ, वाइमरल सिरप। इसमें से दो ड्रॉप दिन में एक बार कंटिन्यू दो महीने तक अपने Parrot को देना है। और कभी भी घर का पका हुआ दाल चावल, दूध रोटी या फिर रोटी सब्जी Parrot को खाने में नहीं देना है। अगर आप Parrot को घर का पका हुआ खाना देते हैं तो भी Parrot का फेदर लॉस होने लगता है। हमेशा अपने Parrot को नेचुरल फूड देना है। Parrot फूड लिस्ट पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको कुछ ऐसे फूड बता रहा हूँ जो फेदर के ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आता है कैरोट एंड बीटरूट। इसको खाने से Parrot का फेदर क्वालिटी इंप्रूव होता है। साथ ही प्रोटीन बेस्ड फूड देना है, जैसे कि काला चना और मूंग। इसका स्प्राउट्स Parrot को मॉर्निंग टाइम में दीजिए, ये फेदर को स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करता है। सो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया अगर आपके Parrot का फेदर लॉस हो रहा है तो उसका ट्रीटमेंट आपको घर पर कैसे करना है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज के वीडियो को हम ही वाइंड अप करते हैं।